आज मैं बनाने जा रही हूँ instant and easy Amritsari paneer bhurji. 1.5 cup grated paneer लेंगे, 2 मीडियम साइज़ के प्याज लेके उन्हें बारीक बारीक काट लेंगे और 2 ही हम टमाटर लेकर उन्हें भी हम बारीक बारीक काट लेंगे। Half cup दही लेंगे और 2 चम्मच जितना हम भुना हुआ बेसन लेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंगली हम नमक लेंगे, half teaspoon sambar powder, 1 teaspoon लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून pav bhaji masala, half teaspoon kitchen king masala, half teaspoon हल्दी, 1 टीस्पून सूखा धनिया, half teaspoon garam masala, 1 tablespoon kasuri methi, 3 से 4 हरी मिर्च, half cup of coriander leaves, 3 to 4 spoon mustard oil. एक बाउल लेकर उसमें 2 चम्मच भुना हुआ बेसन ऐड करें। अब इसमें 3 से 4 चम्मच दही लेकर मिक्स कर लें। सभी सूखे मसाले ऐड करें। 1 चम्मच रोस्टेड कसूरी मेथी ऐड करें। 2 चम्मच पानी डाल के अच्छे से पेस्ट बना लें जिससे कोई लम्स ना रहे। एक पैन में 2 चम्मच मस्टर्ड ऑयल लेकर उसमें Half tsp लाल मिर्च डालें। अब इस तड़के को हमारे तैयार बेसन के मिक्स में ऐड कर लें। अच्छे से मिक्स करें। ये रेडी है हमारा सीक्रेट मसाला जो paneer की भुर्जी को टेस्टी बनाएगा। अच्छे से मिक्स करें। गैस का फ्लेम ऑन करके अपना कुकिंग पॉट लें। उसमें 2 से 3 चम्मच कुकिंग ऑयल ऐड करें और हल्का गर्म होने दें। प्याज ऐड करें और इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भूनते रहें। जब हमारे प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाएं, उसमें कटे टमाटर और हरी मिर्च ऐड करें। अच्छे से भुनें। अब इसमें अपना तैयार मिक्स ऐड कर लें।
इसे भी भुनें जब तक ये ऑयल रिलीज़ ना करने लग जाए। 2 चम्मच पानी ऐड करें और भुनें। 2 मिनट ढक दें। ऑयल रिलीज़ हो चुका है। अब इसमें ग्रेटेड paneer ऐड कीजिए। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। कसूरी मेथी को क्रश करके डाल दीजिए। धनिया पत्ती डालकर मिक्स कर लीजिए। रेडी है हमारी अमृतसरी paneer bhurji. इसे आप रोटी, पराठा किसी के साथ भी खा सकते हैं।